MIUI 12 का bootloader unlock कैसे करें without waiting time के अगर आप यह really में करना चाहते हो तो इस वीडियो को पुड़ा एंटक watch करते रहें क्योंकि यहाँ पर मैं आपको complete detail देने वाला हूँ MIUI 12, 11 और 10 के bootloader unlocking से related अगर आप MIUI के कोई सब्सक्राइब डिवाइस यूच कर रहे हो चाहे वो Poco का स्रीच का हो, Redmi के स्रीच का हो या फिर MI के स्रीच का हो और आप चाहते को उसका bootloader one time में आप unlock कर पाओ तो वीडियो को पुड़ा एंटक जरूर watch करें क्योंकि यहाँ पर मैं कुछ ऐसे tools के बारे में बताने वाला हूँ जिसका इस्तिमाल करके आप काफी जल्दे bootloader unlock कर सकते हो अभी मैं फिलाल यूच कर रहा हूँ Redmi का K20 Pro device जिसे फिलाल मैं कुछ टैम पहले ही purchase किया था जिसका MI12 का update आया है और अभी तक मैंने bootloader unlock भी नहीं किया है तो इसके उपर में आपको complete detail बताने वाला हूँ तो वीडियो को पुड़ा एंटक जरूर वाच करें और इस वीडियो के अंदर मैं आपको bootloader unlock का complete detail देने वाला हूँ और दो ऐसे तरीके बताने ला हूँ जिसको follow up करके आप bootloader unlock कर सकते हो अब यह depend करें कि आप कौन सा तरीका follow up करना चाहते हो ओफिसल वे या फिर अन ओफिसल वे अन ओफिसल वे कहीं ना कहीं हद तक यह ओफिसल ही तरीका है बट डिपेंड करता है आपके उपर कि आप इसे क्या समझते हो अब ही मेरे पास है k20 pro जिसमें MIUI 12 यूज कर रहा हूँ तो सरसे पहले आपको अपने about के page पे आना है और यहां पर आपको दिखाई दे रहा है MIUI का जो वर्जन है इसके उपर आपको 6-7 टैप करना है तब जाके आपको एक डेवलोपर का ऑप्शन इनेवल होगा जो कि मैंने और रेड़ी इनेवल कर रखा है आप देखते हैं आप लिखा हूँ आ रहा है जो कि OEM unlocking है यह pressure disable रहता है तो इससे आपको इनेवल करने के बाद आपको डिस्प्ले का password है वो इन करने के लिए बोलेगा जब तक यह password नहीं ले रहा है जब तक आपका OEM unlock enable नहीं होगा अगर डाइक्ट on हो जाता है और password नहीं आता है तो इसका मतलब है कि यह on नहीं हो र जाला जरूरी है उसकर आपको देहनी को मिलेगा नीचे की और USB debugging इसे आपको on कर देना है मैंने अरड़ी on कर लिया है बड़ प्रैसे off रहता है जब आप on करोगे कुछ इस तरी का permission आपको देहनी को मिलेगा तो आपको 5 seconds का wait करना है उसकर आपको accept के उपर click कर देना है यह on हो जाएगा अब यहाँ पर बीच में आपको दिखाई देता है माई unlock status यहाँ पर अगरी पर click कर देना है अब यहाँ पर आपको एक चीज कर ध्यान लगना है यहाँ पर मैं आपको डूर टूल प्रवाइड करना हो एक modified एक unmodified यानि official तकर आप official way से जा रहे हो तिहाँ पर rewards का हो 160 हो या 300 जो भी हो आपको पंदर दिनों का चार दिनों का तीन दिनों का waiting time confirm मिल जाता है इस पर click करने के बाद तो सबसे पहले में suggest करना है कि आप modified tool का यूज कर लो तो इसलिए आपको यहाँ पर click नहीं करना है अगर आपने यहाँ पर click कर दिया है तो यह waiting time confirm मिलेग आप modified यूज करोगे या फिर official उसके वाद यह हो जाने के बाद आपको अपने phone को जो off कर देना है तो मैं यहाँ पर simply off कर देता हूँ लेकिन एक चीज का और ध्यान रखना है कि आपके phone के अंदर जितना भी data है उन से भी backup बना लेना अदर्वाई सब कुछ आपका जो delete हो मैंने backup नहीं लिया था तो आप backup जरूर कर लें उसके आपको अपने phone को switch off करना है और अपने computer जो भी है जिसी का friend का भी यूज कर रहे है वहाँ पर आपको net connection कर लेना है तो मैंने यहाँ पर जो net connection कर दिया है आप देख सकते हो दिखाई दे रहा है उसके बाद आपको जो भी टूल मैंने provide किया है उसे download कर लेना है और रख लेना है अपने computer के desktop पे आपके कहीं भी folder के अंदर बहुत सारे यूजर cyber cafe या friend का laptop यूज करते हैं computer यूज करते हैं तो वहाँ पर phone detect नहीं होता है तो मैं तीन ऐसे tool नीच चे discussion प्रवाइट करने वाला हूँ जिसका tool को install कर लेने काई computer के अंदर आपके Redmi, MI या Poco का जो भी device है उसका driver computer में आ जाएगा और आपका phone जो direct करने लग जाएगा अगर direct नहीं करता है तो तो यह आप देख सकते हो एक है यहाँ आप देख सकते हो कि 3 MI के flash unlock tool दिखाई दे रहे हैं एक latest है 4.1 जो कि अभी मैंने download किय एक modified है जो कि without waiting time के one time में unlock कर देता है और एक फ़रा सा old है normal official tool तो इसके उपर मैंने बहुत टाइम पहले भी वीडियो दिया था जिस पर काफे अच्छा सा view गया है जो कि आप देख सकते हो यहाँ पर 100 plus views है और यहाँ पर बहुत सारे users का unlock हुआ था और बहुत सारे users का unlock न लेना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो मिल सके और नोटिकेशन को और पर क्लिक जरूर करें और यहाँ पर मैं काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो आप के लिए लेके आता रहता हूं जैसे कि Chinese app कैसे बैन पर मैंने सेपरेट वीडियो दे दिया था उसका लिंक डिसको में मिल जाएगा आप उसे फॉल अप कर लेना मैं फिलाल लेटिस्ट का यूज करूंगा तो इस पे जो डबल टैप क्लिक करते ही यह उसका आएगा ऑन कर देना है और एक्ट्रेक्ट टू पर किलिक करके ओके क्लिक कर देना है इससे आपको जो जीप है वो अंजीप हो जाएगा और नया फोल्डर आपको जहां जिस फोल्डर में आप अंजीप कर रहें वहाँ पर सो करेगा तो आप देख सकते हैं यह रहा 4.5 इसे ओपिन करेंगे यहां पर आपको दिखाए देगा MI Flash Unlock इस पर आप आप आपको एकाउंट डिखने को मिलेगा साइंओ डिखने को मिलेगा एक सेटिंग का आइकन इसके उपर टैप करना है जहांपे लिखावा आता है कि क्लिक the button to install the driver इसपर क्लिक कर देना है यह सागीगा यह करेंगे अगें यह करेंगे अब यहांप आगए connect your device तब आपको आपको अपने फोन का power button और volume down को long press करना है ताकि यह fastwood mood में on हो जाए अब आपको अपने cable को connect कर देना है जैसे आप यहाँ पर connect करोगे आप को हमाँ पर लिखा हुआ आ जाया कि वेट करने के बाद फिर से आपको अन्लोक एनिवेवे क्लिक कर देना है और परसेंटेज सुलू हो जाएगा अगर आप modify tool यूज कर दे हो तो 70 या 80 या 90 के पहले ही आपका phone on हो जाएगा यानि bootloader unlock कर देगा लेकिन official tool में यह 99 जाता है या उससे पहले और आप देख सेते हो क कि मेरा bootloader यहाँ पर unlock हो गया successful without किसी waiting time के तो यह same काम करता है हमारा modify tool लेकिन अगर आप है जो नया account यूज कर रहे हो या फिर आपने पहले ही कोई account का यूज कर लिया और same account अपने old phone पर यूज कर रहे हो आपको 30 का waiting time देखनी को मिल दाएगा जो कि आपको complete करना पड़े और अगर आप try करना चाहते हो modified tool तो मैं इस्टाग्राम पर उसका link देंगा आप मुझे message कर सकते हो Instagram पर follow up करके क्योंकि वह modified है तो rule वगरा वाइड होते हैं तो आप चाहू तो try कर लेना अगर आपके लिए one time unlock हो गया तो plus point है आपके लिए अच्छा है अत्वाज वेटिं लगे है फोन को on होने में कि यहां पूरा setup complete करना होगा उसकार में आपको about के session में भी दिखा दूँगा कि बूटल अन्लोक सो कर रहा है या नहीं मैं को फिर सा आपको रिभाइच कर रहा है कि क्या कुछ करना है सबसे पहला आपको developer का option on करना है करना है इन दूनों के बीच में आपको unlock का option दिखाई देगा इमाई का उस पर टैप करना है और अगर आपको फर्स तैं मोडिफाइड तूल यूज करने की सोच रहो तंदर आपको add account इस device पर क्लिक नहीं करना है और प्रमोडिफाइड को ट्राइ कर लेना है अगर काम नहीं करता है एड करने के लिए बोलता है तो आप फिर से फोन को on करके वहाँ पर एड डिवाइस पर ट्राइड कर दो एड कर दो उसका दो सक्सेस्वूली सर्वर से कनेक्ट हो जाएगा अब जो मैंने ऑफिसल टूल जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मेरा अनलॉक हो गया बट मेरा वीड़ वेटिंग टैम के हुआ है बट किसी किसी साथ नहीं होता है अब मैं यहाँ पर सेट अप कर लेता हूँ फिलहाल हो जाता है फिर से इनेबल हो चुका है अगें बैक पर किलिक करेंगे नीचे की राएंगे अपने अपने के उपर और डेवलोपर के अपर जहाँ पर आप देख सेथे हो कि किस तरीके से मैंने MIY12 के ऊपर बूटलोड को अनलोग किया है वो भी वन टाइम है विडाउट किसी वेटिंग टाइम के तो अगर आपको यह लिए यह टिप्स वर्किंग रहता है और काम का है तो एक लाइक जिरू करना अगर नहीं वर्किंग आप डिसलाइक कर सकते हो औ और वीडियो पसंद आई हो तो चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके आल पर सेट कर ले ताकि इसी तरह का इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको मिल सके और आप फुल बेनेफिटेलो ले सको मैं मिलता हूँ आपसे निक्स वीडियो में तब तक के लिए ब